Hello friends, welcome back to lets clear. और यहाँ पे आज हम बात करेंगे सीटेट के लीक की जो खबर है उसको लेके। यहाँ पे हम सारी चीज़ें डिटेल में बात करने वाले हैं कि जो खबर है वो सही है कि नहीं, जेन्युइन न्यूज़ कोई आई कि नहीं, और यहाँ पे अभी तक जो मेन हेड है वो अभी क्यों गिरफ्तार नहीं हुआ, सीटेट की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस क्यों अभी तक नहीं आई है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं। और कैसे स्टूडेंट्स को लोग फंसाते थे, यहाँ तक कि जो है एग्ज़ाम भी जो है तैयार करवाते थे, एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन भी करवाते थे, ऐसी भी न्यूज़ निकल के आ रही है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में आपको बताई जाएंगी, तो आप लोग जो है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए आपके सामने स्क्रीन पे दिखा रहा है द टाइम्स ऑफ इंडिया की आप आर्टिकल देख सकते हैं, PhD holder held for CTET paper leak के लिए पकड़ा गया। आज तक में न्यूज़ आई है, एसटीएफ ने सीटेट की पर्चा लीक करने वाले गिरोह का किया भंडाफोड़, लोगों से मोटी रकम लेकर बेचते थे पेपर। यहाँ पे हमारे उजाला में भी आप न्यूज़ देख सकते हैं, हिंदुस्तान में भी ये न्यूज़ निकल के आ रही है। और बेसिक शिक्षा खबर एक चीज़ बता दें, एक स्टेट्यूटरी बॉडी है गवर्नमेंट की जो कि यहाँ पे शिक्षक, जो भी शिक्षक हैं उनसे रिलेटेड न्यूज़ प्रोवाइड कराती है और शिक्षक का जो संगठन है उसको संभालती है, ठीक है, जो भी जॉब्स वगैरह हैं। तो यहाँ पे ये सारी न्यूज़ निकल के आ रही हैं और आपके सामने जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से कटिंग्स भी निकल के आई थी, आपने देखा था, ढाई ढाई लाख रुपए में बेचते थे प्रश्न और सीटेट का पेपर आउट कराने वाला कोचिंग गिरफ्तार हुआ था, ठीक है। देखिए अभी तक क्या था, आपको चीज़ें निकल के आ रही थी कि तीन मोबाइल फ़ोन पकड़े गए हैं और तीन एडमिट कार्ड्स वगैरह पकड़े गए हैं और कुछ एक स्विफ्ट डिज़ायर पकड़ी गई है, कुछ इस तरीके से न्यूज़ आपके सामने निकल के आ रही थी। लेकिन अभी की अपडेट में कुछ चीज़ें यहाँ पे बदल गई हैं, ठीक है। क्या बदली है हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। उससे पहले आर्टिकल देखते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल निकल के आया है कि उत्तर प्रदेश एसटीएफ ऑन ट्यूसडे को जो है अरेस्ट किया दो persons from the Karnataka Kankar Khera area of Meerut of their alleged involvement in the leak of central teacher eligibility test CTET question paper के लिए पकड़ा गया। इन द स्टेटमेंट कहा गया, एसटीएफ ने कहा कि accused were identified as Mahak Singh and Mathura की हैं जो रहने वाली, और Sombir Singh and resident of Haryana के रहने वाले हैं। दो लोग पकड़े गए हैं, महक सिंह और यहाँ पे सोमबीर सिंह। महक सिंह एक प्रॉपर्टी डीलर है, सोमबीर सिंह एक ढाबे पे काम करता था। पुलिस हैड रिसीव्ड टिप, टिप मिली थी पुलिस को of the two persons involved in the leaking of CTET paper, और वो सेंटर पे पहुंची थी कंकड़खेरा पे, जहां पे एक स्विफ्ट डिजायर आके वो उतरी, स्विफ्ट डिजायर से दो लोग उतरे, तो यहाँ पे इसको शक हुआ और पेपर वगैरह बांट रहे तो यहाँ पे अरेस्ट कर लिया गया। देखिए जनवरी सत्रह को जो है यहाँ पे देखिए भी अरेस्ट किया गया, जनवरी सत्रह को उन्होंने पकड़ा और तेरह के पेपर के जो लीक है ये भी बात आई थी, बारह के भी लीक की बात आई थी, सत्रह के भी। ये तीन डेट्स की ऑफिशियल लीक अभी तक आई है, इसके अलावा नहीं आई है। लेकिन फिलहाल के लिए अगर ये दिन में जब पेपर लीक हुए हैं तो क्या इसके बीच में नहीं हुए होंगे? जरूर हुए होंगे, लेकिन जो लीड मिली है सिर्फ इन्हीं दिनों की मिली है और अभी तक जो मेन अक्यूज्ड है, अमित नाम है उसका, वो अभी तक नहीं पकड़ा गया है। क्या कारण है ये हम आपको बताएंगे अभी आगे चल के। एसटीएफ टीम इमीडिएटली रीच्ड स्पॉट पर पहुंची और अरेस्ट कर लिया उन्होंने। तेरह जनवरी को बात हुई थी, ये भी इन लोगों ने कबूला है।
और ये भी बताया उन्होंने कि जो है सात बजे पेपर एक घंटे पहले लमसम दे देते थे और ये पढ़ाते भी थे, टीचिंग भी करते थे, किस कोचिंग में करते थे ये भी हम बताने वाले हैं आपको। देखिए एसटीएफ ऑफिस सेंटर की महक जो है प्रॉपर्टी डीलर थी और यहाँ पे ये सारी बातें हो गई। अमित सिंह लखनऊ का रहने वाला जो मेन यहाँ पे जो एक्यूज्ड है, देखिए एक कोचिंग सेंटर चलाता था और दो लाख रुपए में पेपर ये बेचता था महक को और यहाँ पे जो दूसरा है सोमवीर सिंह को, ठीक है, ये पेपर बेचता था और ये दोनों लोग ढाई लाख में हर सेंटर पर जाके बेचते थे। किस किस सेंटर पर अभी तक पेपर बेचा गया ये भी आगे हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। ब्रजेश सिंह जो कि यहाँ पे एसटीएफ के एसपी हैं, इन्होंने रजिस्टर कर लिया है केस 420, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर और एक सौ बीस बी धारा के तहत इनको जो है अरेस्ट किया गया है। सिर्फ और सिर्फ अभी दो लोगों को अरेस्ट किया गया है, अमित सिंह को नहीं किया गया है, ठीक है। कारण क्या है ये देखिएगा। देखिए ये ये चीज़ आप देखने पा रहे हैं, एसएससी जीडी का भी पेपर लीक हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, सात लोग इसके इसमें भी हैं बीच में। देखिए सीटेट में अभी तक चीज़ें क्या थी कि आपको इतना सिर्फ पता था कि यहाँ पे तीन मोबाइल फ़ोन, दो सीटेट के एडमिट कार्ड्स और दो आधार कार्ड, एक पैन कार्ड और एक स्विफ्ट डिज़ायर बरामद की गई थी अभी तक, ठीक है। लेकिन अभी क्या है लेटेस्ट अपडेट में कि जो तीन मोबाइल थी वो तो वैसे ही है, लेकिन एक सौ तैंतीस प्रश्न पत्र, एक सौ सैंतीस प्रश्न पत्र, अट्ठाईस प्रवेश पत्र, ठीक है, तो जिनके भी प्रवेश पत्र यहाँ पे मिले हैं उनके ऊपर कार्रवाई होना तय है और यहाँ पे पूछताछ भी होगी, ठीक है, यहाँ पे पूछताछ भी होगी, कार्रवाई भी होगी, ठीक है। ये ये चीज़ आप जान लीजिए क्योंकि इन्होंने भी पैसा दिया है, इसीलिए इनके पास प्रवेश जो प्रवेश पत्र है इनका इनके पास पाया गया है। पांच चेक पाए गए हैं, चार पासबुक पाए गए हैं, एक लैपटॉप। देखिए पैसे ऑनलाइन नहीं लिए जाते थे, एक इन्होंने चालाकी किया था जिससे फंसे ना, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में चीज़ें आए ना, तो इन्होंने चेक से लेना जो है शुरू किया और चेक के बाद ये कैश लेते थे, है ना। देखिए अभी तक तो कोई रिकॉर्डिंग भी निकल के नहीं आई है, इसका भी जो चीज़ें हैं हम आपको पुख्ता सबूत दिखाने वाले हैं। देखिए सौ से अधिक लोगों को प्रश्न पत्र अभी बेच ये बेच चुके थे और मोबाइल डेटा जो था उसको डिलीट कर दिया था इन्होंने, जिससे कोई हिस्ट्री निकल के ना आए, ठीक है। सीटेट कराने वाले गिरोह ने सौ से अधिक लोगों को प्रश्न पत्र बेचा है, शुरुआती जांच में मिली थी, अभी तक बढ़ सकती है। अभी तक क्या पता चला है सौ लोगों को, लेकिन अभी भी ये जाँच बढ़ सकती है, ठीक है। जो को, कोचिंग संस्थाता संस्थापक थे उनको जब भनक लगी तो वो जो है यहाँ पे मोबाइल डेटा डिलीट कर दिए, लेकिन दूसरे मोबाइल से जब कड़ी कार्रवाई करके पूछा गया तो उन्होंने दूसरी मोबाइल दिया और वहाँ से चीज़ें निकल के आई कि हाँ वो दूसरे व्हाट्सएप में जो है शेयर किया था अपनी डिटेल को, प्रश्न पत्र को, वहां से चीजें निकल के आई, ठीक है। देखिए तेरह जनवरी को सीटेट जो है हुआ था, उस दिन भी हुआ था और सत्रह को भी हुआ था और बारह को भी हुआ था, जैसे हमने आपको बताया। और ये लोग जो है पढ़ाते थे apex online solution lab Faridabad में साढ़े नौ बजे शिफ्ट वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पे पढ़ाया गया था। ये चीज़ निकल के सामने आ रही है। और यहाँ पे देखिए पेपर जो जहाँ जहाँ गया था ये भी हम आपको बता दें, देखिएगा, देखिए मथुरा में, लखनऊ में, वेस्ट यूपी, फरीदाबाद, यहाँ सब जगह पेपर जो है गया था, दिल्ली में गया था पेपर, यहाँ तक पेपर जो है इनको भेजा गया था, ठीक है। अभ्यर्थियों को फंसाने का तरीका क्या था कि जो मास्टर हब कोचिंग है अमित सिंह वहाँ पढ़ाता था और वहाँ पे विद्यार्थियों के संपर्क में था, तो उसमें जो है विभिन्न परीक्षाओं का जो प्रश्न पत्र है उपलब्ध कराने का लालच देता था, ऐसे लोगों को जाल में फंसाता था और जो लोग फंस जाते थे उनसे पैसे की डिमांड करता था। इस वजह से जो है वो पेपर को लीक करने का जो है यहाँ पे धंधा करता था। जिनके जिनके प्रश्न पत्र मिले हैं उनसे पूछताछ होगी। जैसे हमने कहा 28 अभ्यर्थी ऐसे हैं और भी कितने मिल सकते हैं, ये चीज़ जानकारी अभी जारी है। देखिए अब मेन चीज़ यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, अमित सिंह जो है, अमित सिंह जो है अभी तक क्यों नहीं फंसा है, अमित सिंह कभी क्यों नहीं गिरफ्तार किया गया है। देखिए अमित सिंह जो है यहाँ पे उसने सबसे पहले यहाँ पे डेटा डिलीट कर दिया गया था, लेकिन दूसरे डेटा से ये साक्ष्य मिले हैं कि प्रश्न पत्र जो है वो क्वेश्चन पेपर जो है उसने जो है लीक किया था। अभी क्वेश्चन पेपर को मैच कराया जा रहा है, जो क्वेश्चन पेपर लीक हुआ है क्या एक्चुअल में वो क्वेश्चन पेपर आया है कि नहीं, ये चीज़ पुलिस का स्टेटमेंट है। दूसरा चीज़ यहाँ पर बता देते हैं, एएसपी जो है, ठीक है, दूसरी चीज़ हम आपको बता देते हैं कि जब पूछताछ में मोबाइल जो सौंपा गया था उसमें कोई चीज़ मिला नहीं, फिर वो लोग व्हाट्सएप कॉल करते थे। तो व्हाट्सएप कॉल करने का एक फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे आपकी चीज़ें रिकॉर्ड नहीं होती हैं। आपकी मोबाइल फ़ोन में अगर नॉर्मली जो है मोबाइल नंबर से अगर ये लोग कॉल किए होते तो जो पुलिस है वो सारी डिटेल्स अपने निकाल लेती अपने सेंटर से, लेकिन व्हाट्सएप कॉल की यहाँ पे कोई डिटेल नहीं निकल सकती अगर आप चीज़ों को फॉर्मेट कर देते हो तो। तो इन सब वजह से जो है यहाँ पे कोई पुख्ता सबूत या जेन्युइन चीज़ें नहीं मिल पा रही जिसे अमित सिंह को यहाँ पे क्लियर किया जा सके। अभी तक यहाँ पे कहीं ना कहीं सुनने में आ रहा है कि आठ लोग यहाँ से जो है संपर्क में है, आठ लोग मिले हुए हैं इन चीज़ों में, ठीक है। तो देखिए सीबीएसई अभी जो सीबीएसई सेंट्रल बोर्ड है ये जो है एग्जाम कराती थी और ये जो है अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिस या अपडेट नहीं निकालेगी जब तक कि कोई चीज़ यहाँ पे कंफर्म ना हो जाए कितने लोग थे, इस ये पेपर लीक हुआ था, ये पेपर मैच हो रहा है जो लीक हुआ था, क्या ये मैच हो रहा है, ये क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, तभी जाके ये ऑफिशियल नोटिस निकालेगी। और दूसरी चीज़, इतने सर्वर के चार्ज होते हैं, कर्मचारी के चार्ज हैं, जो एग्जाम करा रही है उसके चार्ज हैं, तो सारे जो है पेमेंट पैसे लगते हैं, तो इसमें सीबीएसई इतना बड़ा रिस्क नहीं लेगी। हाँ, लेकिन जो ऑफिशियल डेट्स निकल के आई हैं बारह तेरह सत्रह वाली, इनमें कार्रवाई हो सकती है, इनके पेपर जो हैं फिर से पेपर हो सकते हैं, इसमें संभावनाएं जताई जा रही हैं। लेकिन इसके फर्दर जो अभी पेपर होने वाले हैं तो यहाँ पे चीज़ें अभी कहीं ना कहीं रुक गई हैं, ठीक है, अभी ऐसा कहीं ना कहीं रुक गई हैं क्योंकि अभी जब लोग पकड़े जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं संभल गए हैं, तो इस वजह से आगे वाले होने वाले पेपर में अब ऐसा कुछ नहीं हो सकता। जिनके भी पेपर होंगे उनके पेपर जो है कोई कार्रवाई नहीं होने वाली है, जहां तक यही आशा लगाई जा रही है। तो अब जिनके पेपर बचे हैं वो लोग पेपर अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि जो कार्रवाई है वो जिनकी ऑफिशियल डेट्स निकल के आएगी सिर्फ उन्हीं की कार्रवाई की जाएगी, उन्हीं के फिर से पेपर लिए जा सकते हैं या कोई और मुद्दा अपनाया जा सकता है। क्या चीज़ें हैं वो नोटिस के माध्यम से पता लगेगी, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहें जिनके भी पेपर्स अभी हैं, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। ये डिटेल्ड एनालिसिस थी चीज़ों को समझने की। अभी तक मैं वीडियो इसीलिए नहीं बना पा रहा था क्योंकि अभी तक कोई डिटेल्ड एनालिसिस नहीं निकल के, कोई डिटेल न्यूज़ निकल के नहीं आ रही थी। एक पेपर कटिंग के माध्यम से कोई न्यूज़ बनाना जेन्युइन नहीं था। तो लेकिन अभी सारी जगह पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल जो है नोटिस निकल के आ गई है और न्यूज़पेपर में चीज़ें आ चुकी हैं, तो कहीं ना कहीं चीज़ें ये सही हैं, ठीक है। अब आपको ये चीज़ मान लेना चाहिए भाई साहब कि ये चीज़ें सही हैं और क्या चीज़ें हैं और क्या-क्या यहाँ पे पॉसिबिलिटी हो सकती है, ये भी आपको अब समझ लेना है, ठीक है। इस हिसाब से जिनके पेपर बचे हैं वो पढ़ाई करते रहें, उनके जो है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अभी तक के लिए। और अगर कोई दिक्कत होती भी है तो हम लोग ट्विटर कैंपेन करेंगे इसके बारे में कि जो, जो भी होगा उसके जो है आगे रिगार्डिंग आपको नोटिस एंड अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जो स्टूडेंट्स परेशान हैं वो इससे समझ सकें और थोड़ा सा सांत्वना उनको मिल सके और अपनी तैयारी कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, best of luck for exams.